हलो दोस्तो मैं हूँ रोसन और आप लोग देख रहें नेचरल देशी मुर्गी तो दोस्तो आज का हम लोग वीडियो में दोस्तो बात करें कि एक स्वस्थ मुर्गी दोस्तो कैसा दिखाए देता है दोस्तो तो दोस्तो जैसे कि आप लोग देख रहे मेरे स्क्रीन में ये एक आप लोग को पुरा लिखा हुआ दोस्तो अच्छा से दीख रहा है तो दोस्तो चलिए इसी पर चर्चा करते हैं तो दोस्तो चलिए शुरू करते हैं जैसे कि आप लोग देख रहे समान्य वजन दोस्तो होता है जैसे एक स्वस्त मुर्गी में और दोस्तो चैतन्य दोस्तो चैतन्यता दोस्तो और फुरतीला पन जैसे कि दोस्तो आप लोग जैसे मुर्गी को हांत में लोगे तो उस समय दो तो दोस्तो आगे और है कि दोस्तों चेहरा भरा हुआ जैसे दोस्तों कोई सुस्थ हुआ रहता है दोस्तों कोई यानि कि कई दिन से खाया पिया नहीं हुआ रहता है तो वह दोस्तों आप लोगों सुस्थ हुआ एकदम और दोस्तों नाशिक साफ यानि कि वहां का नाक में दोस्तों कोई वहां पी गिलापन नहें रहेगा पूरा साफ सुथरा और दोस्तों मयुक्स करहित क्योंकि और उसमें पूरा सा छेहरा खिला खिला और दोस्तों आखों में जोती और अधिक प्रकास दोस्तों रहेगा क्योंकि उसका जोती दोस्तों जैसे आंक का जैसे हम इंस और दोस्तों आख भी पुरा साप तरीके से रहता है और आगे दोस्तों देखिए कि कि अज़री प्लख की नहीं होते है क्योंकि दोस्तों इनका कट्शुरी दोस्तों अज़री कि लाल रंग से और दोस्तों da84 ढर्ब describes प्रीज़ चत्म लेक्त हुआ ऐस प्लोग नहीं ह Uneel missionary by Subscribe कि में तो उससे आप लोगों कई आप लोगों पता चले जाता ही कि देखने को ऐसे मिल जाएगा कि यह मुर्गी किस परकार से है तो दोस्तो एदम पुरा स्वस्त रहेगा बाल वगेरा दोस्तो एदम चमकदार होंगे और दोस्तो एक अस्वस्त मुर्गी का दोस्तो जैसे बाल वगेरा जड़ने लगेगा और दोस्तो आप लोग आगे देखे टांग टा step and erase Bob二 근160 पानी पीटी है तो था क्रोप भरी हुई रहती यालिठू दूश्धों भोड आपके बॉरबर सही भंसे के दोस्तों दाना खुआ है फ़ दोस्तों और पानी भी सही माता में ले और दोस्तो आगे है कि दोस्तो बीट सफेद रंग लिए हुए मटमेले भूरे रंग की बंधी हुए यानि कि उनके दोस्तो पोटी भी अच्छा तरीका से रहेगा दोस्तो क्योंकि मुर्गी की बीट से भी हम लोग को पता चलता है तो दोस्तो आगे चलिए हम लोग अब बात करते हैं आस्वस्त मुर्गियों के लच्छन तो दोस्तो इसमें आप लोग को आप लोग स्क्रीन में देख रहे हैं कि वजन में कमी होता है सुस्त उदासी उठते समय संगर्ष ना करना सांस लेते समय व्यकूलता तथा सरीरी तापमान या अधिक होना यानि कि वो मुर्गी दोस्तो आप लोग का जो भी है आपके पास वो दोस्तो वजन में कम आएगा और सुस्ती भी और उदासी हुई रहेगी उठते समय या संगर्ष यानि की ताकत लगा की उठेगी और दोस्तो सांस सांस लेने में एकदम से तकलीफ होगा और शरीर भी का तापमान दोस्तो अधिक यानि कि मुर्गी में का सरीर पूरा गरम रहेगा और आगे है पेट फुला हुआ जल से भरा हुआ नासिक में म्यूकस नेत्र सुस्त वा सुजे हुए होना यूंकि दोस्तो इस स्तिती में पेट फूला हुआ रहेगा और दोस्तो उस समय ज्यादा पानी पीएगा और जिस कारण सरीर में ज्यादा पानी की मात्रा रहेगा और नासिक दोस्तो एदम भिंगा हुआ रहेगा म्यूकस यानी मुर्ज्याय हुई और नेतर भी सूजे हुए यानि कि उसके आंक भी एदर मुर्ज्याय हुए रहता है कलगी कलगी है कलगी शुकडि या नीले रंग एविए घल कंबल नीले या फिर पीले हो जाते हैं और दोस्तों आगे है पंक जुके हुए मैले रंग सथा चमक में सूजन दिखाई देना जैसे दोस्तों हमने देखा कि उस सवस्त मुर्गी में उनके पंक में क्योंकि वह हमेशा दोस्त अपना बाल वगेरा को धूल में सहलाती है नहाती है ज फिर बस उस्ता ही हुए जिस कारण उनके बाल दोस्तों एकदम से मुर्जाई हुए रहेगी और आगे दोस्तों टांग में सूजन कम मिलना तथा लंगड़ा कर चलना जैसे दोस्तों आप लोगों पता है कि कोई बिमारे मुर्गी दोस्तों लंगड़ा कर चलती है दोस्तो अधिक से अधिक पानी पीना लगती है जिस कारण से मुर्गिया को और से और अधिक प्यास लगती है वो खाना से ज़्यादा पानी ही लेती है जिस कारण उनके सरीर में जोस्तो अधिक से अधिक पानी भर जाता है और दोस्तों हरे पीले सफेद रंग की बीट दस्त के मुर्गी दोस्तों एदम से हरे पीले रंग के मुर्गी बीट करने लगती है जिस कारण से वह दस्त में भी दोस्तों पीली होने लगती है तो दोस्तों आप लोग ने देखा कि स्वस्त और आसुष्ट में इतने सारे दोस्तों डिफ्रेंस रहता है यानि कि अलग-अलग फिर आस्वस्त है तो दोस्तों उमीद करता हूँ ये वीडियो दोस्तों आप लोग को अच्छा लगा होगा तो दोस्तों जरूर से लाइक कर दीजेगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा ताकि दोस्तों अगला वीडियो भी दोस्तों आपको जल्दी ही प् नियावाद